Good morning students, here is Jackey Lakhwani, your science teacher at Scholars Public School Jaora, and today we will start chapter number 2 of class Earth, that is microbes good and bad. ठीक है, तो सबसे पहले बात करें अपन Microbes की, तो Microbes क्या होते हैं? Microbes are the small living organisms that can not be seen with the naked eyes. Microbes क्या होते हैं? कुछ ऐसे छोटे-छोटे लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको अपन क्या कर सकते हैं, अपन अपनी नेक्ड आइज से नहीं देख सकते। तो फिर कैसे देख सकते हैं? फिर अपन उन्हें, अ, with the help of microscope या मैग्नीफाइंग ग्लास की हेल्प से अपन उन्हें देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं अपन इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। अपन इस चैप्टर में पढ़ेंगे Microbes के बारे में कि Microbes क्या होते हैं, उसके बाद अपन क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे Microbes का, फिर यूजफुल Microbes पढ़ेंगे, हार्मफुल Microbes पढ़ेंगे, फूड प्रिजर्वेशन के बारे में पढ़ेंगे एंड लास्ट में अपन देखेंगे नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो बिना लेट के चलिए अपन चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। Did you ever keep any fresh food such as meat, fish, fruits and other vegetables on the kitchen shelf for a long time? Have you ev-, never done that? Let us do a small experiment. Just leave some fruits and vegetables on the kitchen shelf for about 6 to 7 days and observe what happens to them. After 6 to 7 days, you will see that their appearance, smell and taste have changed. Some of them would be covered with a whitish substance and others would be covered with some orange powdery substance. Also, most of them would have foul smell. All these signs indicate that these foods are spoiled. इसमें ये दिया हुआ है, क्या कभी आपने जो, अ, मीट होता है, फिश होता है, या अपन फ्रूट्स की बात करें, वेजिटेबल्स की बात करें, क्या अपन ने कभी इनको किचन शेल्फ जो होता है उस पे उस, अ, ओपन में रखा है उसे बहुत टाइम के लिए, मतलब बहुत टाइम के लिए मतलब, अ, at least 6 to 7 days के लिए। अपन जब उसे 6 टू 7 डेज़ के लिए रख देते हैं ओपन में किसी भी फूड वगैरह को, तो क्या होता है, अपन वहाँ पे पाते हैं कि फूड जो होता है वो अपना ख़राब हो जाता है, उस पर कोई सा ना कोई सा कलर आने लग जाता है, उसका अपीयरेंस चेंज हो जाता है। अपीयरेंस मतलब क्या हुआ कि उस पर, अ, अपन देखते हैं कि वाइट पाउडर आ जाता है, वाइट सब्सटेंस आ जाता है, और कुछ फूड ऐसे होते हैं जिन पे क्या हो जाता है, ऑरेंजी पाउडर सब्सटेंस आ जाता है। ठीक है, उनका स्मेल चेंज हो जाती है, ठीक है, टेस्ट चेंज हो जाता है। ये सब कुछ ऐसे साइन होते हैं जो क्या इंडिकेट करते हैं अपन को कि फूड जो है वो क्या हो गया है, स्पॉइल हो गया है। तो अब अपन यही देखेंगे कि फूड जो स्पॉइल होता है ये क्यों होता है, कैसे होता है और किन की वजह से होता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Food spoilage is caused by two main factors, natural decay and contamination by microbes.
अब फूड जो स्पॉइल होता है उनके मेनली दो फैक्टर्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं? फर्स्ट होता है नेचुरल डिके एंड सेकंड होता है contamination by microbes. Natural decay की बात करें तो ये क्या होता है, यूँ समझ लीजिए कि फूड जो स्पॉइल हुआ है वो नेचुरली क्या हो गया है, स्पॉइल हो गया है। और सेकंड में होता है कंटेमिनेशन बाय Microbes, तो उसमें क्या होता है कि जो कुछ छोटे छोटे लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, Microbes रहते हैं, उन्होंने क्या किया, उसके ऊपर अटैक किया फूड के ऊपर, और वो फूड क्या हो गया, कंटेमिनेट हो गया और वो ख़राब हो गया। ठीक है। Do you know any microbe that contaminates food? अब यहाँ पे अपन से पूछा गया है कि क्या आप किसी Microbes को जानते हैं जो फूड को कंटेमिनेट करता है, तो वही अपन इस में आगे पढ़ेंगे। The main microbes और micro organisms responsible for the contamination of food are bacteria, moulds and yeast. These microbes are invisible to the naked eye but can be seen under a microscope. Let us discuss more about microbes. ठीक है, तो जो मेन Microbes रहते हैं या अपन बोले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रहते हैं जो फूड के कंटेमिनेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, तो वो कौन कौन से रहते हैं? बैक्टीरिया रहते हैं, मोल्ड्स रहते हैं, यीस्ट रहती है। ठीक है, अब ये जो Microbes रहते हैं ये अपन अपने नेक्ड आई से नहीं देख सकते हैं, अपन अपने नॉर्मल ओपन आई से नहीं देख सकते हैं, लेकिन ये अपन माइक्रोस्कोप की हेल्प से ज़रूर देख सकते हैं। तो अपन इन्हीं Microbes के बारे में अब अपन इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दिया हुआ है Microbes कि Microbes क्या होते हैं। Microbes are living organisms around us which can not be seen with naked eyes. Microbes जो होते हैं वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं अपने आसपास, जिनको अपन अपनी नेक्ड आई से नहीं देख सकते, मतलब अपन अपनी नॉर्मल ओपन आई से उन्हें अपन नहीं देख सकते। They are found everywhere in air, water, soil. और ये अपन को हर जगह मिलते हैं, अपन को एयर में मिलेंगे, वाटर में मिलेंगे और सॉइल में भी मिलते हैं। This microbes are so small in size that they can only be seen through a magnifying glass और a microscope, so they are called microbes और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। अब ये जो Microbes होते हैं ना, ये इतने ज़्यादा छोटे होते हैं, इतने ज़्यादा स्मॉल होते हैं साइज़ में कि इनको क्या कर सक-, कर सकते हैं अपन अपने नेक्ड आई से तो नहीं देख सकते हैं। इनको अपन कैसे देख सकते हैं? इनको सिर्फ अपन या तो मैग्नीफाइंग ग्लास की हेल्प से देख सकते हैं या माइक्रोस्कोप की हेल्प से देख सकते हैं। इसलिए इनको अपन क्या बोलते हैं, Microbes बोलते हैं या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं। ठीक है, माइक्रो मतलब होता है बहुत छोटा। ठीक है, तो इसलिए जो छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनको अपन अपने नेक्ड आई से नहीं देख सकते हैं, इनको अपन क्या बोलते हैं, Microbes और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। तो आज अपन ने इसका एक छोटा सा Introduction देखा इस चैप्टर का। आने वाले लेक्चर में अपन और भी इसके जितने भी पार्ट्स हैं उन सबसे डील करेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.